अब बात करता हूं यह तो बुरा लगता है नार जब आप गेम खेले और अपने फ्रेंड को रिवाइब करें तो पीछे से आपको कोई गोली मार दें सेरेसली मेरे साथ कई बार यह हुआ यार मैं तो परिशान उचका हूं खेर यह दो था केम छोड़ो इस बात को अब बात करते हैं हमारे में टॉपिक की यानी पब्जी मोबाइल गेम हाक क्या आप भी सोच रहें इस गेम को हाक करने की चाहते हैं अपने फोन में वाल हैकिंग स्पीड हैकिंग या फिर अनलिमिटेट बीपी या फिर यूसी वैल अगर आप भी सोच रहें ऐसा तो भी यह सोच लो क्या जाता है सोचने में थोड़ी कुछ जाता है वैल यह एक छोड़ा सा मजाग था आइनो बहुत ही बुरा था लेकिन दोसरी यहां पर सवाल उड़त तो मैं आपको कुछ इंपॉर्डेंट चीजें भी बताने वाला हूं पबजी मोबाल गेम हाकिंग को लेके कि अगर यह सारे स्टैप्स को अगर आप फॉलो करते हो तो ऐसे में आपको भारी नुक्साल जेलना पड़ सकता है तो यहां पर इस वीडियो को आप पूरा देख यह फिर ऐसा कोई भी सेक्योर्टी अभी तक नहीं बना जो 100% हैक पूरूफ हो जो कभी भी हैक नहीं हो सकता हर सिस्टम हर चीज इंटरेट की दुनिया में हैक हो सकती है सेम इसी तरह दोस्तों पबजी मोबाल गेम भी एक ऑनलाइन गेम है जो कि इंटरेट से कनेक्टेट ह होने के बाद आप खेल सकते हैं तो ऐसे में भीया इस गेम को भी आप हैक कर सकते हैं यह पॉसिबल है लेकिन दोस्तों इहां पर इस गेम को हैक करना इतना असान नहीं है जितना हम सभी लोग सोचते हैं अगर आप Google पर जाओगे YouTube पर जाओगे सेर्च कर अगे हाँ टो है पबड़ी वॉबाइल गेम तो ऐसे में आपको कई सारे आर्टिकल मिल जाएंगे कई सारे इसे विडियो जाएंगे जिनमें आपको परस्ट अली पड़ी मोबाइल गेम को हाक करके दिखा जाता है तो यहां पर बेसिकली जो आपको दो पॉपलर तरीके दिखा जाते हैं उन्हें के बारे में मैं आपको डीटेल्स में बताने वाला हूं और बताने वाला हूं कि अगर आप इन सभी स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो ऐसे में आपको क्या-क्या नुक्सान जीलना पड़ सकता है तो यहां पर आपको सबसे पहला मैथड़ बता जाता है PUBG करें जी हां जो कि मैं बिलकुल भी रेक्यमेंट नहीं करता तो यहां पर इसके लिए मैंने अलग से बहुत पहले एक डेडिकरेट वीडियो बना दिया था वह आप देख सकते हैं इसके साथ ही वीडियो में मैंने अपना रियल एक्सपीरेंस रूट करने के बाद दाब मु तो यहां पर आप से कहा जाता है कि आपका फोन रूट होना चाहिए क्योंकि बिना रूट के यह मैथड काम नहीं करता अगर आपका स्क्रिप्ट फाइल को एक्सिक्यूट करना अपने फोन में तो ऐसे में आपका जो फोन है वो रूट होना पेहती जरूरी है इसके बाद आपसे कहा जाता है कि अपने फोन में एक डाउलोड करें फाइल वो लिंक भी दे देते हैं क्योंकि वो थर्ड पार्टी वेबसाइट का होता वो प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं होता क्योंकि वो जो आप है वो सेफ नहीं है सिक्यूर नहीं है इसलिए उससे जाता है इस्हां पर आपको ओपन करो उसके बाद स्कृट वाल हैक हों गया स्पीड हैकिंग हो गया उसके बाद स्कृट नहीं है तो यहां पर ऑननलाइन है जैसा कि आपको पता ही है तो यहां पर आपको यह गेम खेलने के लिए सर्वर से कनेक्ट होना बेहती जरूरी है बिना सर्वर से कनेक्ट होए आप इस गेम को नहीं खेल सकते इसके लाब दोस्तों यहां पर सबसे बड़ा नुकसान वह यह है कि इस गेम को हाक करने के लिए इस प्रोसेस को फालो करने के लिए आपको अपना फोन रूट करना पड़ेगा तो रूट करने से आपका जो फोन है वो खराब हो सकता है यह तो पूरी तरह से खतम हो जाती है आपका जो जो फोन है में जो भी डीटेल से वह कोई भी तुक है जिनको आपने पापर्बॉटल वह सारी की सारी इसे चूछके यहां पर ज़़री नहीं कि आप इस मेटाड़ को örtबजाए के बाद आपका जो गेम है PUBG Mobile game में वो hack हो जाएगा इसके लाब आपको दूसरा method बता जाता है वो है website की मतलब से I'm sure आपने भी यह कभी न कभी ट्राइज जरूर कह रहा होगा किसी भी online game को hack करने के लिए तो इस method में बताएगा जाता है आपने PUBG Mobile का जो भी ID है वह डालो और वहां पर आपको जो कुछ भी चाहिए चाहिए वह यूशी हो गया या फिर बीपी हो गया या फिर दूसरी चीज हो गया वह आपको चाहिए वहां पर डीटेल्स भरो या फिर इसके लाब आपसे का जाता है कि अबर अबर्टाइजिंग भी दिखा जाता है तो यहां पर यह वेबसाइट जो होते हैं आपसे अपना काम निकल वा लेते हैं यहां अबर्टाइजिंग से पैसे कमा लिए उसके बाद बोलते हैं यह टास्क पूरा करने के बाद भी आपको कुछ नहीं मिलता तो ऐसे में तो यहां पर अगर आप इस में फालो करते हैं तो ऐसे में आपको कुछ भी फायदा नहीं होने वाला जितने भी ओनलाइन वेबसाइट होते हैं जिनमें आपको आपको बता जाता है कि आपको फ्री मिल जाएगा आपको यह सारे सर्वेस पूरे करने हो गए उन सारे पालो करने से और इसे मता को फॉरेक है तो होशन पसक्रिप्टिंग फायल में एसा माश्यकर को नुकसान पहुंचा सकता है फिर आपकी इंफने को चुरा सकता है एसे में प्छु ईप्णय कीविशें इसे पिस करने से आप को नुकसान पढ़ सकता है सब तो यहां पर इस गेम को रील तरीके से हैक करना है तो ऐसे में आपको PUBG Mobile Game का जो भी सर्वर है उसे हैक करना होगा जो की बहुत ही मुश्किल है एक नॉरमल इंसान के लिए यह इंपॉसिबल है रूल्स के हिसाब से खेलने के बाद ये गेम्स को मज़ा आता है, ऐसे यार हाकिंग वाकिंग करके मज़ा नहीं आता, I hope दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो बस यार इस वीडियो के लिए चले के तो लाइक जरूर कर देना, और कमेंट करके बताना तो उसकी जानकारी आपको सबसे बहले मिल सके, तो मिलता हमें आपको एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गद्वाई